दोस्तों, जुबिन नॉटियार को तो आप जानते ही होंगे बता देए कि सिंगर इस वक्त काफी कॉंट्रोवर्सी में फच चुके हैं दरासल आने वाले 23 सेप्टेंबर को यूएस में उनका एक कॉंसर्ट है जिसको लेकर सोशल मीडिया पर काफी बवाल मत चुका है यहां तक की लोगों ने सिंगर को गिरफतार करवाने तक की मांग कर ली है चलिए जानते हैं कि आखिर ऐसा क्या हुआ है कि लोगों ने इन गिरफतार करने की मांग की है लेकिन उससे पहरे अगर आप हमारी इस वीडियो को फेस्बुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजे और अगर हमारी यूट्यूब चानल पर देख रहे हैं तो चानल को सब्सक्राइब जरूर करिए Hello everyone, this is Sorak and you're watching Bollywood Chronicle सिंगर जुबिन नौटियाल ने अपनी आवास से लोगों को दिवाना बना रखा है उन्होंने राता लंबिया दिल गलती कर बैठा है लुट गए तुम ही आना जैसे कावी सारे हिट गाने गाये है जुबिन नौटियाल अक्सर अपनी गानों के चलते सुर्खियों में बने रहते हैं लेकिन इस बार वो किसी और वजा से चल्चा में हैं दरासर जुबिन नौटियाल एक मुसीबत में फस्ते हुए नजरा रहे हैं और इसका कारण है यूएस में होने वाला उनका एक कॉंसर्ट इस कॉंसर्ट को लेकर वो लोगों के निशाने पर आ गया है और उन् इस पोस्टर को शेर किया है एस पोस्टर को शेर करते हुए लिखा मेरे फेड़ सिंगर हौस्टिन आ रहे हैं ग्रेट जॉब जैसिंग तुम्हारे चांदार प्रेजिंटेशन का एंतजार रहेगा जैसिंग का नाम सुनते ही हंगामा शुरू हो गया है बता दें कि लोगो पाइरिसी सहीड कावी सारी गंभीर आरोप हैं पंजाब का रहने वाला जैस अब यूइस में रह रहा है लोगों का खेना है कि पिन्व क्या एक आरोपी-काConcert कर रहा है ढूपन ओन जॉजर को यूजर ने बुरी तरह दोल किया, लोगों का खेना है कि जुबिन नौटियाल एक देश ड्रोही का कॉंसर्ट कर रहे है और ये देश के खिलाफ है और ऐसे में उन्हें धिरफतार करना चाहिए इस मामले पर आपकी क्या राया है हमें कॉमेंट सेक्षिन में जरूर बताएं वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और बॉलवोड से जुड़े इस सारी खबरों के लिए देखते रहे हैं बॉलवोड क्रोनिकल